दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। दोस्तों यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं RPSC first grade के लिए जो लिटरेरी फॉर्म्स हैं उनमें एक टॉपिक आता है ode, जिसको हिंदी में अपन बोलते हैं संबोध गीति। ये संबोध गीति क्या है? किसी को एड्रेस करते हुए, संबोध गीति या ode क्या है? किसी को एड्रेस करते हुए किसी के कार्यों का बखान किया जाता है। ये कोई पौराणिक हीरो हो सकता है, कोई पौराणिक नायक हो सकता है, कोई देवता हो सकता है, जिसके कार्यों को या जिसके कारनामों को हम गीतों के माध्यम से उसकी प्रशंसा में उसको एड्रेस करते हुए व्यक्त करते हैं, उसको हम ode कहते हैं। तो यहाँ पर एक छोटा सा टॉपिक है ये ode, इसके संबंध में कुछ पाँच सात चीज़ें हैं जिनको आपको जानना ज़रूरी है अगर आप First Grade की तैयारी कर रहे हैं और लिटरेरी फॉर्म्स टॉपिक आपको तैयार करना है तो उसमें ये टॉपिक आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा टॉपिक है ode। Ode यानी कि संबोध गीति कहते हैं इसको। इसकी फर्स्ट लाइन है कि it is a long lyric poem, ये एक लंबी जो है संगीत में कविता होती है। It often begins with invocation, ये अक्सर जो है इन्वोकेशन से शुरू होती है, मतलब किसी की प्रशंसा में शुरू होती है। और it is the form of an address, और ये किसी को संबोधित करते हुए लिखी जाती है। और it address to a person और एन ऑब्जेक्ट, ये किसी पर्सन को या किसी ऑब्जेक्ट को एड्रेस या संबोधित करते हुए कही जाती है। The subject matter is generally serious, इसका जो सब्जेक्ट, इसकी जो विषय वस्तु होती है अक्सर गंभीर होती है या सीरियस होती है, मतलब जोली मूड नहीं होता है इसका, कोई मजाकिया या फनी मूड नहीं होता है। <clears throat> किसी भी व्यक्ति, किसी महान व्यक्ति के कार्यों का उल्लेख करते हुए उसके प्रशंसा में जो ये गीत होता है, एक लिरिक होती है, एक पोइम होती है, उसको हम ode कहते हैं। और इसका जो सब्जेक्ट मैटर है, जिसको हम विषय वस्तु कहते हैं, वो गंभीर होता है। और फिर हम आगे बात करते हैं कि the romantic poet wrote many odes, जो रोमांटिक पोइट थे उन्होंने बहुत सारे ode लिखे थे। The great poet Pindar is, Pindar's odes are also as Pindaric ode. सबसे पहले जो पिंडार थे ये एक ग्रीक पोइट थे, ये एक यूनान के पोइट थे, इन्होंने ode की शुरुआत की थी और इनके ode को Pindaric ode कहा जाता था। The Pindaric ode in English literature are, are also known as the regular ode. इनके जो, जो Pindaric, Pindaric ode हैं, जो पिंडार के द्वारा स्टार्ट किए गए थे, इन ओड्स को रेगुलर ओड्स भी कहा जाता है, यानी कि Pindaric ओड्स और रेगुलर ओड्स एक ही चीज़ है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट ओड्स की हम यहाँ पर बात करेंगे जो कुछ विद्वानों द्वारा, कवियों द्वारा लिखे गए हैं, जैसे ode to duty और ode to intimation of immortality, ये विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखे गए दो ode हैं। और ode to the नेटिविटी ऑफ क्रिस्ट, ये जॉन मिल्टन के द्वारा लिखा गया एक ओड है। तो ओड कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी कहानी नहीं है, ओड एक छोटा सा टॉपिक है और ये हम First Grade के लिए, हम स्कूल लेक्चरर की तैयारी के लिए तैयारी जब करते हैं First Grade के लिए, वहाँ पर हमारा लिटरेरी फॉर्म्स जो टॉपिक है, लिटरेरी फॉर्म्स, वहाँ पर ये टॉपिक आता है। ये हमारी क्लास नंबर थ्री है। इससे पहले हमने दो टॉपिक और पढ़े हैं। कौन-कौन से दो टॉपिक पढ़े हैं? एक एपिक पढ़ा है और इससे पहले हमने एक सोनेट पढ़ा है और ये हमारा तीसरा टॉपिक है ओड। तो ये छोटे-छोटे प्रत्येक एक टॉपिक पर वीडियो होंगे, आप इनको देखें और आपको अच्छा लगे तो दोस्तों के बीच में शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि समय पर आपके पास हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच जाए। दोस्तों अगली क्लास में फिर मिलते हैं। नमस्कार।